सर जिस तरीके से 107 सीटों पर इस वक्त नतीजे सामने आ चुके हैं, पचास से अधिक पर आम आदमी पार्टी इस वक्त जीट चुके हैं, जिस तरीके से मतलब रुजहान आये थे, जिस तरीके से इसमें आम आदमी पार्टी को बड़त दिखाई जा रहे थी 130 सीट के आसपा यह आगड़ा 150 का पार करने वाला है इस बार तोड़ा सा वक्त लग रहा है तोड़ा वक्त लगेगा और वक्त लगेगा तो एक चीज़ यह कहते हैं कि चुनाव आयों कि उसके अंदर बताया है कि हमारे रुजानों के अंदर आमाधी पार्टी को मेंडेट मिल रहा है तो हम इसके लिए मैंने मेरा आमाध पार्टी का स्टार प्रचारक हूं तो मैंने अपने तरफ से कवीता बनाई है आज के लिए कि आपका एमसीडी में भी पर्चम लहराएगा चिंता की कोई बात नहीं है कि नहीं आपका एमसीडी में भी पर्चम लहराएगा आम आदमी खुद अपनी सरकार बनाएगा कोई अब रोक न पाएगा बीजेपी ने अपने हिसाब उसे परिसी मन करवाए फिर भी के जिरीवाल सिसोधिया जी को रोक न पाएगे एमसीडी में भी अब जाडू खूब सफाई करेगी जो भी ब्रस्टा चार करेंगे उनकी धुलाई करेगी आठ को जाडू का वी राष्ट्रे ध्वज लहराएगा चोबिस में फिर लालिकिले पर ध्वज फैराएगा कोई अब रोक न पाएगा तो कुल मिलाकर के आम आधिवज पार्टी की सरकार बन रही है एमसीडी में भी केजरी वाल रहेगा और जब सरकार केजरी वाल रहेंगे तो इस चीज़ में एक चीज़ में बता दूँ वो यह है कि अभी हमने अभी जनता के लिए एक चीज़ लिखी है आज के दिनी यह विदी का रचा हुआ क्यों कि बरसों की उधारी का आज केश हो गया गत बीस सालों का उधारी का आज केश हो गया MCD में जनता का समझो एश हो गया दिल्ली को जाडू की सफाई सी कि ये उम्मीद बुद्वार को उसका विश्री गनेश हो गया £25Heै गद्वार को उसका विश्री गनेश हो गया तो कुल मिलाकर की आमाधी पाटी जीत रही है बीजेपी हार रही है और केश के रिवाल पूरे जैसा कि देखने में आ रहा है कि फिलहाल जो इस वक्त इस्तिती है आम आदमी पार्टी 135 सीटों पर बढ़त बनाए हुए है वही अगर बात हम BJP की करें तो BJP 102 सीटों पर इस वक्त आ गए है लोग कहने में यहां तक भी आ रहा है कि 150 से 180 तक की सीटें आम आदमी पार्टी इस वक्त MCD में लेकर आने वाली है